Hey guys, welcome back to my YouTube channel Mind Heist Nursing. Guys, आज हम देखेंगे MEDICOLEGAL ISSUES in hospital ADMISSION। जब Hospital में ADMISSION किया जाता है आ, उन पेशेंट का जिसको कि जो जो कि को मतलब पुलिस कस्टडी में है या फिर जो जिनके संग मतलब पुलिस कस्टडी के अंदर मतलब वो केस आते हैं और कोर्ट के अंदर आते हैं जिनके संग कोई इशू हो जाता है, हेल्थ प्रॉब्लम हो जाती है और उनको जब Hospital में ADMISSION दिया जाता है उसी को MEDICOLEGAL केस कहते हैं। तो आज हम इसी पे देखेंगे थोड़ा सा। तो गाइज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको, इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। लेकिन जो नए व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि इसको सब्सक्राइब भी करें और जो सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन है यानी कि घंटी का निशान है उसको भी प्रेस करें, जिससे कि जो भी आ, मैं इसमें आ, मतलब वीडियोस और लेक्चर एमसीक्यूज़ अपलोड करूँ तो उसका जो भी बेनिफिट है वो आपको भी मिले। अगर आप स्टूडेंट हैं तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने से आपका कोई भी हार्म नहीं होगा, फ़ायदा ही होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो टॉपिक है ये मैं आपको बता दूँ, जो हमने अभी इससे पहले टॉपिक लिए थे Hospital ADMISSION, उसी के अंदर ये भी आएगा क्योंकि ये भी एक ADMISSION का पार्ट है। तो हमने अभी ADMISSION पढ़ा था, Hospital ADMISSION, और उसी में मैंने उसी को आगे वो करते हुए इससे पहले मैंने बताया था कि preparation of article for admitting patient, ठीक है। तो वो हमने देख लिया था वो टॉपिक भी कि जो पेश जब जो है पेशेंट एडमिट होते हैं तो उनके लिए कौन-कौन से आर्टिकल प्रिपेयर रखने चाहिए, तो वो हमने इससे पहले अभी कवर कर लिया। अब हम देखते हैं MEDICOLEGAL ISSUE in hospital ADMISSION। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो MEDICOLEGAL ISSUES क्या होते हैं कि अब जो एमएलसी होती है, इसको एमएलसी भी बोलते हैं, ये एक ये ऐसे पेशेंट होते हैं जो कि Hospital में एडमिट होते हैं अननेचुरल पैथोलॉजी, यानी कि कोई भी सडनली जो उनके साथ घटनाएँ घट जाती हैं जो कि उनके हेल्थ को क्या करती है, हेल्थ के संग इशू हो सकता है, हेल्थ उनकी डेंजर में जा सकती है, उसके लिए अगर वो ट्रीटमेंट के लिए Hospital में एडमिट हो रहे हैं और जो कि किसके अंडर में आ रहे हैं, पुलिस के और कोर्ट के अंडर में वो हैं, तो वो जो केस पुलिस केस हो जाते हैं या कोर्ट के अंडर में आ जाते हैं तो उनको केयर करने के लिए जब Hospital में लाया जाता है तो उसी को एमएलसी बोलते हैं। तो इसके अंदर आते हैं ये जो टाइप ऑफ क्लाइंट, यानी कि क्लाइंट से मतलब यहाँ पे पेशेंट है। तो इसके अंदर कौन-कौन से क्लाइंट्स आते हैं जो उनको कैटेगरीज, कौन-कौन सी ऐसी कैटेगरीज हैं जो कि एमएलसी के अंदर आते हैं Hospital में, तो वो हो गए रोड आरटीए मतलब हो गया रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, ठीक है। और वो इंजरीज़ यानी कि वो जो इंजरीज़ जब किसी पर्सन को या किसी पेशेंट को जो कि आपस में जब लड़ाई करते हैं या शूटिंग होती, शूटिंग मतलब जो गन शॉट होता है, बम ब्लास्ट होता है, उसके वजह से जब इंजरी हो जाती है तो उसके वजह उसके ट्रीटमेंट के लिए जब एडमिट होते हैं और सुसाइड करते हैं, होमोसाइड आता है, बर्न हो गया, पॉइजन हो गया, रेप विक्टिम हो गया, असॉल्ट हो गया, ये सारे जो केसेस होते हैं ये MEDICOLEGAL ISSUES में आते हैं। उसके बाद हो गया role of nurse in MEDICOLEGAL case. तो जो MEDICOLEGAL ISSUES में नर्सेस का क्या रोल होता है ये बहुत ज़रूरी और बहुत इंपॉर्टेंट है सबको जानना। तो इसमें होता है कि obtain complete history from patient और सिग्निफिकेंट अदर। तो क्या करना होता है कि जो नर्सेस होती हैं जब कोई भी ऐसे के, हालाँकि सभी की जो है सारे ही पेशेंट की हिस्ट्री लेनी होती है, फिजिकल हिस्ट्री ये सब चीज़ आप लेते हैं पेशेंट की ADMISSION से पहले जो नर्सेस होती हैं वो लेती है, जिससे कि पेशेंट के ट्रीटमेंट में हेल्प मिलती है। उसी तरीके से इसमें भी क्या करना होता है, उसकी कंप्लीट हिस्ट्री लेनी होती है पेशेंट की, उसी पेशेंट से या फिर पेशेंट के कोई जो नियरेस्ट रिलेटिव है उसके, उनसे उनको इम्पोर्टेंट जो पर्सन होते हैं उससे उसको हिस्ट्री लेनी होती है, ताकि पेशेंट को ठीक से ट्रीटमेंट भी मिल जाए और वो हिस्ट्री रिकॉर्ड में रहे। और इन्फॉर्म द पुलिस और constable on duty in the hospital and chief medical officer. उसके बाद जब पेशेंट आता है तो उसको क्या करना होता है, अगर पेशेंट इमरजेंसी में एडमिट होके आ रहा है तो वहाँ पे होगा आ, वो मतलब एडमिट करने से पहले उसको क्या करना होता है, पुलिस इन्फॉर्मेशन देनी होती है ADMISSION के साथ साथ, मतलब यानी कि जब उसको ट्रीटमेंट चलता है तो साथ साथ पुलिस उसको पुलिस ऑफिसर को और जो ड्यूटी कांस्टेबल है उसको इन्फॉर्म करना होता है और सीएमओ को भी उसके बारे में इन्फॉर्म करना होता है कि ऐसा एक MEDICOLEGAL ISSUES Hospital में आया है। ठीक है, जैसे कोई बर्न होके आ गया है तो जल्दी से सीएमओ को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, पुलिस में इन्फॉर्म करना पड़ेगा, ट्रीटमेंट स्टार्ट करने के साथ ही सभी जगह इंफॉर्मेशन भेजनी पड़ती है। उसके बाद हो गया third one is when it is made a MLC then record it on the patient's case sheet. अगर वो एमएलसी केस है, पहले से ही बना हुआ है एमएलसी, तो उसको क्या करना पड़ता है, पेशेंट की जो केस शीट होती है with red ink on right hand जो हैंड टॉप का कॉर्नर, यानी कि उसको क्या करना होगा, अगर पेशेंट पहले से ही एमएलसी केस है तो कंफर्म है, तो उसको क्या करना है, पेशेंट की जो शीट होती है उसके राइट साइड में उसको रेड इंक पेन से क्या करना होता है, उसमें लिखना होता है कि एमएलसी है। ठीक है, उसके बाद ताकि जो भी उसके हेल्थ टीम मेंबर्स होते हैं जो कि ट्रीटमेंट देते हैं पेशेंट को, तो वो उस, उनको समझ में आ जाए कि ये एमएलसी केस है, ताकि वो उसके लिए ज़्यादा क्या रहे उसके संग नेग्लिजेंसी, हालाँकि किसी के संग नेग्लिजेंसी नहीं की जाती है, मगर जो एमएलसी केस होती है उसकी फ़ाइल को ठीक से संभाल के रखना है और उस कोई भी ऐसा काम नहीं होना है जिससे कि कोई गड़बड़ी हो, यानी कि उनको जो है रूल रेगुलेशन जो एमएलसी से रिलेटेड होते हैं उसको, ताकि सभी जो टीम मेंबर होते हैं वो फॉलो कर सकें। Do not give any statement about the patient condition to police, यानी कि जो भी पेशेंट की कंडीशन है वो कोई भी नर्सेस या कोई भी हेल्थ टीम मेंबर किसी भी पुलिस को या मजिस्ट्रेट को या मीडिया को अपने आप से स्टेटमेंट नहीं देना है। वो कौन देगा? Only doctor is give to is to give information, केवल डॉक्टर ही उसकी इंफॉर्मेशन इनको सबको देगा, ठीक है। और when a patient has to be discharge, जब पेशेंट क्या होता है डिस्चार्ज हो रहा है, इन्फॉर्म द पुलिस ऑफिसर, उसी समय क्या करना चाहिए, पुलिस ऑफिसर को इन्फॉर्म करना चाहिए, कांस्टेबल ऑन ड्यूटी, जो ड्यूटी कांस्टेबल है ऑन ड्यूटी है उसको इन्फॉर्म करना चाहिए, और सीएमओ को इन्फॉर्म करना चाहिए, ठीक है। और क्या होना चाहिए, आफ्टर क्लियरेंस फ्रॉम अदर, जब सभी की सभी की ओर से क्लियरेंस मिल जाए तो उसको तभी क्या करना चाहिए, डिस्चार्ज करना चाहिए, यानी कि सभी को इन्फॉर्म करके जबकि सबकी जब आ, उसको क्लियरेंस मिले तभी उसको क्या करना चाहिए, डिस्चार्ज करना चाहिए, यानी कि हॉस्पिटल से जाने के लिए अलाउ करना चाहिए। If a MLC patient discharge, inform the CMO and the treating doctor immediately. जब पेशेंट क्या होता है, सॉरी डिस्चार्ज नहीं, अब्सकॉन्ड होता है, यानी कि जब पेशेंट क्या होता है, अब्सकॉन्ड मीन होता है भागना। अगर कोई एमएलसी केस है और वो हॉस्पिटल से भाग गया है बिना किसी को बताए, बिना डिस्चार्ज स्लिप लिए, बिना कोई इन्फॉर्मेशन दिए, तो उसको जल्दी से जल्दी इमीडिएटली क्या करना है, डॉक्टर को और सीएमओ को, चीफ मेडिकल ऑफिसर जो होते हैं उनको सीएमओ मतलब सीएमओ बोला जाता है शॉर्ट में, तो उनको इमीडिएटली इन्फॉर्म करना चाहिए। और क्या करना चाहिए, no MLC patient can go LAMA. जो एमएलसी पेशेंट होते हैं उनको कभी भी लामा नहीं दिया जाता, यानी कि वो लामा नहीं जा सकते हैं। लामा का मतलब होता है लीव अगेंस्ट मेडिकल एडवाइस, यानी कि जब तक डॉक्टर ने एडवाइस नहीं दी है और रिटर्न में उनको नहीं मिला है डिस्चार्ज स्लिप, तब तक वो नहीं जा सकते हैं हॉस्पिटल से। और जो कि मेडिको लीगल में आते हैं, मेडिको लीगल केस हैं जो, वो ऐसे नहीं जा सकते, अपने मन से हॉस्पिटल से छुट्टी नहीं ले सकते हैं। फिर है document the case given to the patient timely. और जब भी कोई भी पेशेंट का काम किया जा रहा है, लाइक उसको मेडिकेशन देना है या जो भी उसको इंजेक्शन, दवाई या कोई केयर या कोई उसका इन्वेस्टिगेशन भेजा जा रहा है या वो कहीं ट्रांसफ़र किया जा रहा है, तो हमेशा उसको टाइमली जिस भी समय किया जा रहा है उसका टाइम नोट करना चाहिए और पेशेंट का प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए और एक्यूरेट होना चाहिए, बिल्कुल सही होना चाहिए। एंड उसमें जो भी सॉरी ये ड्यूटी है, ड्यूली नहीं है, ये टी है, प्रिंटिंग मिस्टेक होगी, तो क्या होना चाहिए, ड्यूटी साइन लेना चाहिए। जो नर्सेस होती है, नर्सेज नोट शीट में क्या करें, अपने साइन भी करें जो ड्यूटी नर्स होती हैं, ठीक है, जब भी वो इनका डॉक्यूमेंटेशन करती हैं। Record and all document Pertaining the patient to his care. और क्या करना चाहिए, जो भी उसको केयर दी जा रही है उनको सबको क्या करना चाहिए, रिकॉर्ड करना चाहिए during his stay in hospital. जब भी वो इस हॉस्पिटल में स्टे रह करता है, जितने भी टाइम तक के लिए वो स्टे कर रहा है, तो सारा उसका रिकॉर्ड होना चाहिए हॉस्पिटल के डॉक्यूमेंटेशन में। और मस्ट बी केप्ट सेफली, और उन जो डॉक्यूमेंटेशन है उसको बहुत अच्छी से सेफली उसको संभालना चाहिए। Should be handed over to the authorise person. और जब भी कभी उसको हैंड ओवर देना होता है, किसी को हैंड ओवर करना होता है, तो कोई ऑथराइज पर्सन को ही करना चाहिए जो कि वहाँ पे क्या है, मतलब पोस्ट में है, हॉस्पिटल अथॉरिटी है, उनको उस पर देना चाहिए, मतलब हैंडेड ओवर करना चाहिए। रिसीविंग लेके करनी चाहिए कि ये हमने इसके ये ये डॉक्यूमेंट दे दिए हैं, तो उसका रिसीविंग नर्सेज के पास होना चाहिए, जहाँ पर भी वो उसको दे रहे हैं, उनकी के रिकॉर्ड में भी ये सब चीज़ होनी चाहिए, कितने बजे और कब और किसको दिया है। In case of death of an MLC, अगर जो एमएलसी केस होता है, अगर उसकी डेथ हो जाए तो the body is not to be handed over to the relative, तो उसकी जो बॉडी होती है वो रिलेटिव को हैंडेड नहीं देनी चाहिए, सीधे नहीं दे देना चाहिए। उसको क्या करना चाहिए, it needed, it needs to accurately labels, उसको क्या करना चाहिए, लेबल करना चाहिए ठीक से कि वो पेशेंट का नाम क्या है, बेड नंबर क्या था, केस उसको कुछ हॉस्पिटल नंबर मिलता है आ, वो देना चाहिए, वो सारा उस लेबल होना चाहिए, रिकॉर्ड होना चाहिए। And send to the mortuary, तब उसको क्या करना चाहिए, मॉर्चरी में भेजना चाहिए, यानी कि प्रॉपर रिकॉर्डिंग करके एक्यूरेटली होना चाहिए रिकॉर्डिंग। लेबल, लेबल मतलब जो उसमें लेबल उसको फुट में, उसके टोज़ में जो भी लेबल होती है, या उसके जो भी उसको कवर किया जाता है बेडशीट में, ऊपर से उसके पिनअप की जाती है, तो उसमें वो लेबल लेबलिंग कर देनी चाहिए कि ये पेशेंट का नाम ये है, इसका बेड नंबर ये है, इसकी हॉस्पिटल नंबर ये है, इसका डायग्नोज मीन उसको क्या तकलीफ़ थी वो भी उसमें नोट होना चाहिए मॉर्चरी में भेजने से पहले। यानी कि मॉर्चरी मतलब जहाँ पेशेंट, जहाँ भी जो डेड बॉडीज़ होती है रखी जाती हैं, उसको हिंदी में बोलते हैं शवगृह। तो वहाँ भेजने से पहले ये सब चीज़ें होनी चाहिए ताकि कोई भी तरीके की ब्लंडर ना हो। हाँ, तो सीएमओ एंड जो police officer should be inform, और उसको क्या करना चाहिए, साथ ही साथ एक ही साथ उसको सेंड करते समय भी इन्फॉर्म होना चाहिए पुलिस ऑफिसर को भी, और जो भी सीएमओ हैं उनको इन्फॉर्म होना चाहिए। और appropriate authority must be inform, जो भी अप्रोप्रिएट अथॉरिटी है उनको भी इसके बारे में इन्फॉर्म होना चाहिए पेशेंट की डेथ के बारे में कि एमएलसी केस था और उसकी इतने बजे डेथ हुई, तो टाइम वाइम सब नोट करके उसको लेबल करके और डॉक्यूमेंटेशन करके उसको तब जाके एमएलसी में वो मॉर्चरी में सेंड होना चाहिए। तो thank you for watching.
Please like, share, comment and subscribe. जो न्यू व्यूवर्स हैं वो सब्सक्राइब करें, जो पुराने जिन्होंने कर लिया वो सब्सक्राइब ना करें, और जो नए हैं वही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लें। और जो पुरा जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है वो अब सब्सक्राइब ना करें, और ताकि जो भी जो सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो इस चैनल में ऐड हो रहे हैं, इस चैनल के मेंबर बन रहे हैं, उनको फ़ायदा ही है, क्योंकि मैं इसमें कुछ ना कुछ एम सी क्यूज़ हर सब्जेक्ट से रिलेटेड बीच-बीच में डालती रहती हूँ, और वो जो एम सी क्यूज़ होती है उनको भी मैं एक्सप्लेन करती हूँ हिंदी में। अगर मैंने फाइव डाली हैं तो वो उनकी जो भी जो ऑप्शन होते हैं उनको भी मैं एक्सप्लेन करती हूँ, जिससे कि वो फाइव के बदले कितनी सारी उसमें से क्वेश्चन बन जाते हैं। तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ और एम सी क्यूज़ के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।